हेलो दोस्तों आपका बहुत-बहुत स्वागत है हमारे चैनल यूपी बारा में और आज हमारे पास एक ऐसा टॉपिक है जिसके लिए काफी समय से हमारे पास रिक्वेश्ट आ रही थी और ये टॉपिक है आर्मी के लिए डॉक्युमेंट्स प्रिपेर कैसे कर रही यानि क्य क्या डॉक्युमेंट्स चाहिए तो दोस्तों मैं आपको एक और बात बता दू अगर आप इस वीडियो को शुरु से आखरी तक देखेंगे तो आपको कुछ ऐसी वी टिप्स मालूम होंगी जो आपको आर्मी में जानने के लिए काफी फायदे मन्द होंगी अगर आपको कोई डॉप समालिंग होंगी तो आपको काफी आसानी होगी आपको कोई प्रॉल्म ज्यादा फेस नहीं करने पड़ेगी तो दोस्तों हमारा पहला डॉक्युमेंट से एजुकेशन सर्टिफिकेट जैसा कि आप काफी समझदार दोस्त हैं हमारे और आप जानते हैं कि बिना हाई स्कूल बिना 10th की आप आर्मी नहीं जा सकते तो आपको 10th का जो बोर्ड का मार्कशीट है आपका रिजल्ट है वो तो आपको चाहिए चाहिए इसकी बिना कुछ नहीं हो सकता है और जो हायर है बी कॉम बेसी 12 जो भी आपके एजुकेशन से रिलेटर सर्टिफिकेट तो आपको ओरिजिनल चाहिए बर्दी के समय तो दूसरा हमारे पास दोस्तों डॉक्यूमेंट से रिलेशन्शिप सर्टिफिकेट यानि आपका संबंद किसी भी आर्मी परसन से अगर आपके पिताजी या भाई अगर आर्मी में आपके सगे भाई और सगे पिताजी अगर आर्मी में है तो आपको ये मिल सकता है इससे आपको काफी विरायत मिलेगी यानि छूट मिलेगी आर्मी में भरती के समय जैसे कि आपने दोस्तों सुना भी होगा कि अगर आप किसी को बताते हैं कि मेरा बाई है मेरा पिताजी आर्मी में है तो कहते हैं कि इसको काफी छू यह काफी आप आसानी से लगवाग 100-500 रुपे करीबन में CSC सेंटर यानि common service center यह government की एक organization आप वहां से आसानी से बनवा सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, फोर्थ है आपका card certificate, अगर दोस्तों आप STSC या OBC से बिलोंग करते हैं तो आपको यह original चाहिएगा, आपको general category से हैं तो आपको बस notary, या gram-paradhan या ward member से sign किया हुआ एक परफोर्मा चाहिए, जिस पर यह लिखाओ कि आप general काश से बिलोंग करते हैं, तो दोस्तों अगला हमारा documents है character certificate, दोस्तों मैं आपको बता दूँ इसके भी ना आप बिलकुल भी army में जाने की सोच भी नहीं सक दोस्तों subscribe जरूर कर दीचेगा, ताकि आप इसको जल्दी से जल्दी देख सकें, तो हमारा six documents है consent certificate, दोस्तों अगर आप अभी 18 साल की नहीं हुए है, अगर आपकी 18 साल इज नहीं है, तो आपको अपने parents या guardian से अनुमती चाहिए, इसको हम अनुबदी परमान पत्र भी कह सकते हैं, अगर आपके पास यह नहीं होगा, तो आप rally में परिवेश नहीं कर सकते, भरती में सम्मिलित नहीं हो सकते, तो दोस्तों 7 अगली हमारी documents है discharge book, अगर आपके brother, real brother और father अगर army से retire हैं, तो उनके पास यह book जरूर होगी, discharge book जरूर होगी, आप उनसे कहिएगा, इस तो दोस्तों जरूर चाहिए या आपको या अपने brother या father से इसको मांगेगा, और 8 हमारा अगला documents है, NCC certificate, यानि National Cadet Court certificate, अगर आपने कभी school में या कहीं पर भी, अगर आपने इसमें सम्मिलित हुए हैं, अगर आपने इसमें परवेश किया NCC में, तो आपको एक certificate जरूर मि चाहिए, और 9th certificate है, sports certificate, अगर आप कभी school से, या जिलस्तर पे, या state level पे, national level पे, कहीं भी भी खेलने हो, अगर आपके पास ये sports certificate है, तो आपको जरूर काफी help मिलेगे, आर्मी में जाने के लिए, दोस्तों हमारा अगला documents है, pay sleep, अगर आपके father या brother, real brother अगर retire हैं तो उनक पास ये जरूर मिलेगा, आप उनसे ये मांगेगा, और हमारा अगला documents है, married और unmade certificate, या आप अपनी कचैरी से, notary से, या फिर gram परदान से, आप वार्ड मेंबर से लिखवा सकते हैं, और आपको ये original चाहिएगा बिल्कुल, और इसके बिना आप बिल्कुल भी सम्मीलित न नहीं है, इसके आपको चाहिए ही चाहिए, अगर आपके पास आदारकार नहीं है, तो आप जल्दी से जल्दी बनवाईए इसको, और हमारा 13 documents है, affidavits, अगर आपके नाम में, या आपके father name में, या फिर आपके address में, कोई भी अगर change है किसी भी document में, तो आप अपना affidavit बनवाईए, जल्दी से जल्दी बनवाईए, या आप अपने नोटरी से, कचैरी से, जहां भी आपका शेतर लगता होगा, वह से आप बन जाएगा राम से, तो हमारा अगला documents है family photo, अगर आप किसी army या army person के relation में है, सगे मतब real relation में है, तो आपको ये family photo चाहिए, और आप आपका कोई real brother है, तो उसकी date of birth का certificate भी चाहिए, तो ये आपको 6 by 4, यानि कि 6 into 4 वाला एक photo चाहिए format में, इसके बिना आपको सम्मिनित नहीं होने दिया जाएगा, और आपके complete नहीं माने जाएगे documents, और हमारा last class का documents है 25 photos, आपके बिल्कुल fresh passport size photo चाहिए, सभी documents में attach करने के लिए है, तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, तो लाइक कीजिए, और हमारा चैनल सब्सक्राइब करने के लिए, यूपी बारगा आइकन दवाए, साथ ही साथ अगर आपको कोई भी problem हो किसी भी documents में, तो comment box में जल्दी से जल्दी लिखे, हम को solution देगे, धन्यवाद दोस्तों,